हमारे चैनल पर नए देखें सब्सक्राइब पर लाल बटन और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। केमिकल के एक स्टॉक और उस कंपनी के बारे में आज हम बात करेंगे। और केमिकल का सेक्टर ऐसा है दोस्तों जिनमें कुछ जो अच्छी क्वालिटी कंपनियां जिनका अच्छा मैनेजमेंट है और जिनके बहुत सारे अच्छे प्रोडक्ट्स हैं जो वर्ल्ड वाइड एक्सपोर्ट भी करते हैं और इंडिया में भी काफ़ी खपत है। अगर देखा जाए तो सात परसेंट के आसपास हमारे जीडीपी में हिस्सेदारी है केमिकल्स की, और इस वजह से यहाँ भी काफ़ी अच्छी डिमांड रहती है और एक्सपोर्ट भी अच्छा खासा होता है। तो देखना पड़ेगा कि हम जो आज जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसका कैसा व्यापार है और किस प्रकार के प्रोडक्ट्स हैं, कहाँ कहाँ यूजेस होते हैं, तो बेसिक जानने की कोशिश करेंगे। मैंने तो पूरा पढ़ा जाना और काफ़ी उसके अच्छे रिजल्ट्स भी आए हैं, रिटर्न भी काफ़ी अच्छा देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे पहले हम देख लेते हैं ओवरव्यू कंपनी का प्रोडक्ट्स के बारे में। Locations across three states in India, products serve numerous industries hundred plus, application supported worldwide fifty six plus, and Fortune five hundred companies are our partners. तो 500 से ज़्यादा कंपनी के साथ ये मिलजुल कर काम करती है। 35% ये इनका रेवेन्यू जो थ्रू एक्सपोर्ट से जो आता है, वो जो बाहर माल अपना सप्लाई करती हैं उससे इनको रेवेन्यू जनरेट होता है। Satisfied customer 700 plus and crore crore twenty seven one five crore revenues in eighteen nineteen. अच्छा, फाइनेंशियल हम देख लेंगे। और प्रोडक्ट कैटेगरीज में अगर हम देखते हैं तो परफॉर्मेंस वाइज अगर बेसिक केमिकल्स 51% में सेगमेंट में है, टॉप सेगमेंट में, और 20% है परफॉर्मेंस प्रोडक्ट्स पे, और 29% है फाइन एंड स्पेशलिटी केमिकल्स। और अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो जो डाइज एंड पिगमेंट्स हैं, जो डाइज हम इस्तेमाल करते हैं और जो खाने पीने के जो कलर होते हैं पिगमेंट्स, और एग्रोकेमिकल्स जो कि ये आप छिड़काव वगैरह खेतों में जो होता है, कीटनाशक यूज़ होते हैं। और फार्मास्यूटिकल्स में अगर हम जो दवाई टेबलेट्स या केमिकल्स लिक्विड के माम, माम लिक्विड फॉर्म में भी जो दवाएं इस्तेमाल होती हैं उसके लिए भी केमिकल ये प्रोड्यूस करती हैं। फ्यूल एडिक्टिव्स यानी पेट्रोकेमिकल्स में भी है, और रबड़ में जो केमिकल इस्तेमाल होता है वो भी बनाती है, पेपर से रिलेटेड भी बनाती है, डिटर्जेंट साबुन एंड जो सर्फ होता है <clears throat> उसमें इस्तेमाल होता है। पर्सनल केयर में जैसे परफ्यूम्स हो गए, पाउडर हो गए, ये सब क्रीम्स आदि में जो केमिकल इस्तेमाल होते हैं ये प्रोड्यूस करते हैं। तो जो बेसिक है हम समझ गए इनके जो टॉप क्लाइंट्स में आते हैं रिलायंस, इंडियन ऑयल और क्लैरेंट, यूपीएल, इस तरीके से इनके जो प्लांट्स हैं नंदसेरी गुजरात, दहेज, तलोजा महाराष्ट्र, रोहा महाराष्ट्र और हैदराबाद तेलंगाना, नंदसेरी गुजरात, इनके ये इनके प्लांट्स हैं।
राइट, अब प्रोडक्ट्स हमने देख लिए। आप भी चाहें तो बहुत, अगर आपको भी अपनी स्टडी करनी हो, अगर आप इस स्टॉक में इंटरेस्टेड हैं तो मैं तो ये चाहूँगा कि ज़रूर आपको इनकी वेबसाइट पर विज़िट करना चाहिए, इनके प्रोडक्ट्स के बारे में जानना चाहिए। और देखिए यहाँ पे what we cell किस प्रकार के केमिकल से बनाते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं, और इंडिया में भी जो खपत है वो भी तो हम देख ही चुके detergent, diesel, satin improver, dyes and pigments, foods, foods में क्या क्या रहता है वो भी हम देख लेते हैं। Sodium nitrate, sodium nitrite and papers में, पर्सनल केयर्स में जो जो भी केमिकल इस्तेमाल होते हैं ये बनाते हैं। वाटर ट्रीटमेंट में सोडियम नाइट्रेट ऑब्वियसली, हाँ। तो ये एक बेहतरीन company है। अब चलते हैं, बढ़ते हैं इसके प्राइस की ओर। Deepak nitrite लिमिटेड और 7 जून 2019 को जिसका लास्ट क्लोजिंग प्राइस था बीएसई पे तीन सौ इक्कीस रुपये और पाँच रुपये पैंतीस रुपये की डाउन साइड पे कल था, यानी फ्राइडे को। आज 8 जून है, आज मार्केट बंद है, शनिवार है। 52 वीक लो दो सौ पाँच रुपये था और हाई इसने बनाया था तीन सौ सैंतीस रुपये साल का। और जो मार्केट कैप है इसकी चार हज़ार तीन सौ छियासी करोड़ की, book value seventy eight point five seven, P ratio में आगे देख लेंगे। इंडस्ट्री पी है fifteen point nine five, deliverable forty three percent और फेस वैल्यू दो की अभी रह गई है। प्राइस टू बुक है फोर पॉइंट ज़ीरो नाइन। और एक गुड क्वालिटी company है, जैसा कि इनका मैनेजमेंट है, जैसे इस प्रकार से ग्रोथ है, कैपिटल स्ट्रक्चर है, इनको गुड क्वालिटी का यहाँ पे साइन दिया गया है। सेल्स ग्रोथ है 19.40%, EBIT growth है 34.85% और नेट डेट टू इक्विटी है एक के आसपास। और आरओसी है इसका 15.48%, आरओई है इसका 11.95%। और यहाँ पे देखिए विनाती ऑर्गेनिक्स और solar solar industries, fine organics industries, Himadri speciality, Deepak nitrite. अब हम सीधे चलते हैं कि अभी वैल्यूएशन है, किस वैल्यूएशन पे अभी ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो एक्सपेंसिव दिखा रहा है। अगर दो सौ चवालीस, दो सौ इकतालीस के ऊपर वेरी एक्सपेंसिव पे है तो ऑब्वियसली अभी वैल्यूएशन काफ़ी एक्सपेंसिव पे है, क्योंकि काफ़ी भाग चुका है जिस हिसाब से इसकी प्राइस टू अर्निंग है। और रिटर्न हम देख लेते हैं। हाँ, 10 सालों में इसने 2277% के एक ज़बरदस्त रिटर्न दिए हैं और 5 सालों में भी करीब 250% के आसपास का रिटर्न है। 4 सालों में इसने 390% यानी कि 400 के आसपास ही रिटर्न मान के चलिए। 3 सालों में भी करीब इसने 300% के आसपास के रिटर्न दिए। 2 साल में भी 116% के ज़बरदस्त रिटर्न है। एक साल में भी 32% के अच्छे रिटर्न्स हैं। ईयर टिल डेट में 45% के रिटर्न, 6 मंथ्स में 39% के रिटर्न्स हैं और 3 मंथ्स में भी 25% के रिटर्न्स हैं। 1 मंथ में 13% के, 1 वीक में 2% के और 1 डे में डाउन साइड दिखा रहा है। फाइनेंशियल अगर हम देखते हैं कि कैसे रहे हैं क्वार्टर के और ईयर ऑन ईयर के, दिसंबर 18 और मार्च 19 के क्वार्टर में अगर हम कंपेयर करते हैं <clears throat> सॉरी, तो यहाँ पे जो चार सौ बावन करोड़ की नेट सेल्स थी वहीं आ गई चार सौ पचासी करोड़ की, यानी seven point four two percent की अपसाइड है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी जहाँ sixty six point two two crore की जो दिसंबर अठारह में थी वहीं एक सौ आठ करोड़ की हो गई और सिक्सटी फोर परसेंट के आसपास के जो है अपसाइड है। और नेट प्रॉफिट में यहाँ पे जहाँ दिसंबर अठारह में थी इकतीस करोड़ के आसपास, वहीं मार्च उन्नीस में हो गई छप्पन करोड़ के आसपास, seventy eight point nine zero percent की अपसाइड है। और मार्जिन में भी देखिए seven point seven five percent मतलब पौने आठ परसेंट के आसपास की अपसाइड है। वहीं हम अगर ईयर ऑन ईयर देखते हैं, मार्च अठारह से मार्च उन्नीस में कंपेयर करते हैं तो भी देखिए नेट सेल्स में twenty three point six five percent की अपसाइड है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में एक सौ इक्कीस परसेंट की अपसाइड ज़बरदस्त, और नेट प्रॉफिट में एक सौ अठहत्तर परसेंट की अपसाइड, यानी कि मार्च अठारह में जहां बीस करोड़ बत्तीस लाख की नेट प्रॉफिट थी, वहीं मार्च उन्नीस में हो गई छप्पन करोड़ सत्तावन लाख, तो एक सौ अठहत्तर परसेंट ज़बरदस्त ग्रोथ। और मार्जिन में भी यहाँ करीब दस परसेंट के आसपास अपसाइड है। उसका रीज़न ये भी है दोस्तों कि देखिए चाइना में पोल्यूशन कंट्रोल करने के लिए जहाँ कुछ कंपनियों पर लगाम लगाया जा रहा है तो उनका इतना ज़्यादा बंदिशें हैं, तो इंडिया की जो कंपनियां हैं उनको काफ़ी केमिकल्स कंपनियों को एक्सपोर्ट में फ़ायदा हो रहा है और इंडिया में भी जो इनकी एक डिमांड है उनको भी काफ़ी रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। तो इस वजह से एक ये भी रीज़न है। और केमिकल का बहुत बड़ा योगदान रहता है हमारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, खाने पीने से लेके लाइफ स्टाइल से लेके, चाहे फिनाइल का हो, चाहे आ, हर चीज़ में यूज़ होता है, फार्मास्यूटिकल्स में। प्रमोटर्स के पास यहाँ पे ज़बरदस्त होल्डिंग है और इन्होंने इंक्रीज़ की है मार्च 19 में 0.22 परसेंट की होल्डिंग इंक्रीज़ की है, जबकि अभी करंट होल्डिंग है 44.85 परसेंट के आसपास और कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। और 14.95 परसेंट के आसपास इनकी नौ म्यूचुअल फंड स्कीम ने पैसे लगा रखे हैं, इन्वेस्टेड हैं। और F I S foreign institutional investors हैं करीब 30 हैं और 10.828 परसेंट के आसपास इनका जो है होल्डिंग है। और इंडिविजुअल है 20.29 परसेंट के आसपास। तो ज़बरदस्त एक बेहतरीन कंपनी, लेकिन थोड़ा सा स्टॉक प्राइस मुझे महंगा लग रहा है। और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है ऑब्वियसली दो हज़ार अठारह में इसने डेढ़ एक रुपये तीस पैसे पर शेयर के हिसाब से पे किया था। तो दोस्तों अभी हम जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे थे इसमें कई अट्रैक्टिव कंपनी है, जैसे कि चाहे atul industry ले ली, चाहे arti industry, सब केमिकल कंपनी है जो गुड क्वालिटी कंपनी जिनका अच्छा मैनेजमेंट है, जिनके अच्छे प्रोडक्ट्स हैं, वो काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दे रही हैं। इसने भी दस सालों में बहुत ज़बरदस्त अच्छे रिटर्न दिए हैं और कभी भी आपको निराश नहीं किया। जब भी आपने पैसे लगाए इन कंपनियों में तो आपको deepak nitrite में अच्छे रिटर्न से ही मिले हैं।
अब इसमें मेरा फाइनल यही कहना चाहूँगा कि आप अपनी सूझबूझ के हिसाब से अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के माध्यम से आप चाहें तो इस स्टॉक के बारे में डिस्कस कर सकते हैं कि क्या लेना चाहिए। मैं तो यही कहूँगा कि अभी थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा वैल्यूएशन थोड़े से महंगे लग रहे हैं मुझे, तो अगर किसी कारणवश आपको किसी अपने निफ्टी या सेंसेक्स में गिरावट के कारण अगर ये इस पर दबाव आता है, थोड़ा सा स्टॉक प्राइस नीचे आता है, तो ज़रूर आप ख़रीदें, अदरवाइज़ थोड़ा थोड़ा करके लेते रहें। और बस यही कहना चाहूँगा, एक अच्छा स्टॉक के बारे में मुझे बताना था। Thank you for watching this video. अगर आपको केमिकल की कंपनियों में इंटरेस्ट है तो आप ज़रूर इसमें बने ले सकते हैं, और जो लोगों ने ख़रीदारी की तो ऑब्वियसली वो लोग प्रॉफिट में हैं, वो बने रह सकते हैं। Thank you for watching this video.